जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाली है। कहने का मतलब यह है कि बहुत ही छोटी वीडियो होगी। आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी को कुछ डेटा दिखाऊंगा, जो डेटा मैंने AMFI के वेबसाइट पर लिया हुआ है। इस डेटा के माध्यम से हमें ये जानने को मिलेगा कि किस तरह से बढ़ चढ़ करके लोग mutual fund में इन्वेस्ट करना पसंद कर रहे हैं। यूँ तो नए लोगों के लिए mutual fund का कॉन्सेप्ट काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन मुझे यकीन है कि जो भी व्यक्ति mutual fund के बारे में अच्छे से जान जाता है, समझ जाता है, उसकी पहली पसंद mutual fund ही बन जाती है और ये डेटा में भी हमें देखने को मिल रहा है। तो हमेशा की तरह आज की वीडियो भी बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी। चलिए पेश करते हैं। तो अब आपने यहाँ पे देख ही लिया है कि मैंने यहाँ पे सारा डेटा पहले से ही लिख रखा है। मैंने लिखा है mutual fund investment. तो अब हम सबसे पहले ये जानेंगे कि इंडिया के अंदर में जो भी mutual fund काम कर रहे हैं, जिन भी mutual fund में investment जा रहा है, उन सारे mutual fund को मिला करके जो एसआईपी का amount per month mutual fund में जा रहा है, अगर मैं बात करूं march 2024 का, और ये डेटा मैंने AMFI के वेबसाइट से लिया है, अगर आप भी चाहें तो AMFI की वेबसाइट पे जा करके इस डेटा को चेक कर सकते हैं। तो march 2024 यानी कि लेटेस्ट डेटा है, अगर इस डेटा की माने तो एसआईपी का जो टोटल अमाउंट है, जो सारा पैसा मिला करके जो काउंट करके पैसा बन रहा है एसआईपी का, वो है 19,000 करोड़ रुपए। यानी कि mutual fund में एसआईपी के माध्यम से लोग हर मंथ 19,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा डाल रहे हैं। अगर मैं एग्जैक्ट अमाउंट की बात करूं तो 19,271 करोड़ रुपए mutual fund में हर महीने एसआईपी के रूप में जा रहा है। तो इतना लोग बढ़ चढ़ करके mutual fund में इन्वेस्ट करना पसंद कर रहे हैं। ये तो तब है जब बहुत सारे लोगों को mutual fund एसआईपी का जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में मालूम ही नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो mutual fund एसआईपी के बारे में जान ही नहीं रहे। ये तो भला हो AMFI का जो बहुत सारा कोशिश कर रहा है लोगों को अवेयर करने के लिए, mutual fund के बारे में जानकारी देने के लिए। और अगर मैं बात करूं टोटल एयूएम की, यानी कि हमारे इंडिया में जो भी mutual fund एएमसी काम करने वाले हैं, उन सारे mutual fund एएमसी को मिला करके लोगों ने जितना पैसा इन्वेस्ट किया है उसे हम एयूएम कहते हैं, यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट कहते हैं। तो वो टोटल अमाउंट कितना है? तो वो टोटल अमाउंट है 55 लाख करोड़ रुपए। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि वो दिन दूर नहीं है जब इंडिया के अंदर में private sector bank, government sector bank, cooperative bank, small finance bank, इस तरह के जितने भी बैंक हैं, इन सारे बैंकों को मिला करके इन बैंकों में जो एफडी के रूप में पैसा रखा हुआ है उससे कहीं ज़्यादा पैसा mutual fund में इन्वेस्ट हो जाएगा। और ऐसा बहुत जल्दी होगा और बहुत जल्दी आपको इस तरह का खबर देखने को मिलेगा, क्योंकि धीरे-धीरे लोग mutual fund के प्रति जागरूक हो रहे हैं। जिनको नहीं मालूम है वो जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो जैसे ही लोगों को मालूम चलेगा, मुझे भी ऐसा लगता है उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी या फिर सबसे पहली पसंद mutual fund एसआईपी ही होगी। तो इस डेटा को देख करके तो हमें यही लग रहा है दोस्तों कि mutual fund में लोग बढ़ चढ़ करके इन्वेस्ट करना पसंद कर रहे हैं।
यही वजह है कि march 2024 में आप देख सकते हैं एसआईपी का जो अमाउंट है वो 19,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा हो गया, 19,271 करोड़ रुपए पे पहुंच गया। और टोटल एयूएम की बात करें तो यह 55 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा चला गया। तो इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य एकमात्र मेरा ये था कि जो भी AMFI का लेटेस्ट डेटा आया हुआ है, जो march 2024 का डेटा है, उस डेटा को मैं आप सभी के सामने पेश करूं ताकि आप ये जान पाएं कि एसआईपी का टोटल अमाउंट कितना है और ओवरऑल mutual fund में अभी तक लोगों ने कितना पैसा निवेश करके रखा है। और इस वीडियो को आप ऐसे लोगों के साथ में शेयर कर सकते हैं जो लोग mutual fund के प्रति कॉन्फिडेंस फील नहीं करते हैं, सहज महसूस नहीं करते हैं, उनके मन में कुछ शंका रहती है। तो अगर वो इस तरह की वीडियो देखेंगे तो उनको शायद से कुछ कॉन्फिडेंस आ पाएगा कि लोग जब 19,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा पर मंथ एसआईपी कर रहे हैं और ऑलरेडी 55 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा उन्होंने निवेश करके रखा है, तो mutual fund कोई खराब investment का ऑप्शन नहीं है। हाँ, आपको रिस्क फैक्टर को समझ करके ही यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। शॉर्ट टर्म्स में आपका पैसा उतार चढ़ाव यहाँ पे हो सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर लॉन्ग टर्म्स के लिए देखा जाए तो मेरे ख्याल से investment का सबसे अच्छा और आसान तरीका है mutual fund के माध्यम से इन्वेस्ट करना, एसआईपी करना, लमसम करना, इन्हीं सारी चीज़ों को करना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।